एक serial killer और उसका copycat killer ये दोनों एक दूसरे के सामने आते हैं इन दोनों में एक past है, एक history है जो इस movie की mystery है Hello friends, आज के हमारी movie Our Town ये 2017 की एक Korean mystery thriller movie है ये movie बहुत सारे turns लेती है और जो भी होका ये हम expect नहीं कर सकते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करना चाहता है अगर आपको वीडियो अच्छा राखता है तो प्लीज इस वीडियो को like और comment जरूर कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत support मिलता है अब बिना किसी तरी के इस dangerous सी movie को explain करना स्टार्ट करते है वी स्टार्ट होती है और हम देखते है कि एक security guard को एक लड़की की body टंगी हुई मिली है मैं फिर दिखाया जाता है कि इसी type के अलग-अलग age group में चार murder हो चुके है नेक सिन में हम हमारे main character जिसका नाम ही यंग जू इसे gaming parlor में देखते है वहाँ उसकी landlord आई तो जल्दी से वहाँ से भाग गया क्योंकि बहुत दिनों से उसने कुछ भी rent pay नहीं किया था यंग जू एक writer है एक video game की company को वो अपनी script की idea sell करना चाता था पर वो उसमें interested नहीं थे वो कहते है तुमने जो भी लिखा है वो इतना real नहीं है इतना जादा violence नहीं चलता यंग जू कहता है कि आपको इससे real नहीं मिलेगा gaming वालों ने उससे कहा कि तुम्हें क्या पता क्या तुमने किसी आदमी को मारा है यहाँ पर यंग जू के चेहरे पर amusement थी नेक्सेन में में पुलिस के मिटिंग दिखाए जाती है यहाँ हमारा और एक main character है इसका नाम है जेशिन जो भी city में murder हो रहे है इस case का इंचाज जेशिन ही है उसके boss उसे investigation के बारे में पुछते है पर कुछ भी progress नहीं हुई थी उससे बहुत data जाता है यंग जू पुलिस जेशिन में आया था तो यंग जू उसे congratulate करता है नेक सिन में हम देखते है यंग जू murder की जगा पर आया हुआ था वहाँ पर date body को imagine कर रहा था इसके बाद food stall पर खाना खाते हुए यंग जू एक लड़के से मिलता है इसका नाम ही योई ये दोनों murder के बारे में discuss करते है यंग जू कहता है killer यही कही रहता होगा यंग जू जब घर पर आया तो उसके landlord ने उसके घर को lock कर दिया था वो बेफोन से उसे call लगाता है कहता है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था उससे आप बात कर सकती थी वो हमेशा landlord को ignore करता रहता था तो यह सही नहीं था वो फिर footpath के पास बेट कर ही drink करता है कुछ बाइकर रस्ते से गुजर रहे थे तो उनमें से एक ने उस पर धुवा डाल दिया यह सब उसके face पर आया था वो बहुत ज़ादा गुसा था उसने देखा कि रस्ते के side पर एक गाड़ी रुकी हुई है गाड़ी में एक couple make out कर रहे थे इन couple में से आदमी गाड़ी से बहार निकलता है वो रस्ते के side पर toilet कर रहा था तब ही यंग्जू उसके पास आया और उसे मार डाला पल मैंसे लड़ की बहुत ज़ादा डर चुकी थी यंग्जू फिर इन दोनों को उठा कर एक toilet में लेकर आया boyfriend मर चुका था और girlfriend बहुत ज़ादा डरी हुई थी यंग्जू से कहता है तुम में क्या talent है वो डर कर ही कहती है कि मैं गाना गा सकती हूं यंग्जू कहता है कि मुझे का कर सुनाओ अगर तुमने अच्छे से गाया तो तुम्हें मैं छोट दोंगा वो गाना का रही थी तब पीछे जाकर यंग्जू ने उसका गला काट दिया ये सिन खतम होने के बाद हमें पता चलता है ये सब यंग्जू की इमेजिनेशन थी वो राइटर है रस्ते के सामने गाड़ी आई तो उसने ये सब इमेजिन किया था रात उसने बाहर ही बीता है और अगले दिन वो लैंडलोड के पास पहुचा वो उससे कहता है कि आपको रेंट चाहिए मेरे पास हाट डिस्क है जो मैं सेल करकर आपको रेंट दे सकता हूँ ये लैंडलोड भी मान गई वो उसके साथ उसके रूम तक आई वो आसपास देखती है तो कहती है तुमने कितना घटिया घर रखा है वो बहुत कुछ कंप्लेंट कर रही थी यंग्जू ने देखा कि उसकी फैमिली फोटो टूट चुकी है इस पर वो बहुत जादा गुसा हो गया उसे बोच्छता है ये कैसे हुआ लैंडलोड कहती है कि चावी बदलने के लिए जो आदमे आया था शायद उसने तोड़ा होगा यंग्जू उससे उची आवाज में बात कर रहा था तो गहती है कि क्या तुमें तमीज नहीं है यंग्जू को और वी जादा गुसा आ गया उसने उसे मार डाला इस बारा का मर्डर ये एक रियल मर्डर था उस पर शक ना आये लैंड लेड़ी के ही पैसे लेकर उसने एक इन्वलप में डाले अपना नाम उस पर लिखा यानि कि पुलिस को लगेगा यंग्जू ने सही से रेंट पे किया था उस पर शक ने आयेगा सीटे में बहुत सारे मर्डर होई रहे थे और मर्डर के बाद बॉड़ी को हैंक कर दिया जाता था उसी टाइब से यंग्जू अपने लैंड लेड़ी की बॉड़ी भी हैंक कर कर आता है अब सब को लगेगा कि ये मर्डर भी सिरियल किलर नहीं किया हुआ है अगली दिन पुलिस को बॉड़ी भी मिल गई तूटी हुई फ्रेम बाई करने के लिए यंग्जू योई की पास आता है योई ये फ्रेम ढूनते हुए यंग्जू को अपने मोबाईल से मैसेज करता है कहता है मुझे पता है कि तुम नहीं मर्डर किया है इस मैसेज के बाद उसने कोट भी डाला हुआ था इसका मतलब क्या था कि हमें आगे पता चलेगा यंग्जू इस मैसेज से सप्राइस था फ्रेम लेकर यहां से हो चला गया इसके बाद हम देखते हैं कि योई घर पर आया उसने अपने लिए जो फूट बनाया था वो उसके डॉग ने खा लिया गुसा होकर वो डॉग को मार डालता है लैंड लेडी की मर्डर की इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जेसिन यंग्जू की बिल्डिंग में ही था उसके पास आया और अब ये दोनों हैंग आउट कर रहे है जेसिन कहता है किलर का चाइल्ड होट शायद खटिया होगा इसी वज़े सुए सब चीज़े कर रहा है यंग्जू कहता है कि अगर तुम्हें उसे पकड़ना है तुम्हें उसकी तरह सोचना होगा उसे फिर एक स्टोरी हो बताता है वो गहता है कि एक फ्यूनरल पर दो सिस्टर्स थी वहाबर एक आदमी आया जो बड़ी सिस्टर को पसंद आ गया देखते ही उसे प्यार हो गया था रात में इसी बड़ी सिस्टर को सपना आता है कि अपनी sister को उसने मार डाला है अब यंग जो जेशिन से पूछता है कि सपना उसे क्यों आया जेशिन गहता है कि शायद हो जेलस होगी शायद हो नहीं चाहती थे कि वो आदमी उसकी sister को पसंद करे यंग जो गहता है तुम गलत हो बड़ी sister उस आदमी से funeral पर मिली थी अगर वो अपनी sister को मार डालेगी तो फिर से funeral होगा और उसे मिल पाएगी तुम्हें इस तरह से सोचना चाहिए जेशिन को शक है कि जो murder अभी अभी हुआ है वो एक copycat killer का काम है यानि कि real killer ने काम नहीं किया था अगले दिन जेशिन अपने senior से बात कर रहा था उसके senior कहते हैं बहुत सालों पहले एक SI murder हुआ था जेशिन को लगता है कि शायद उसका कुछ connection हो सकता है तो जल्दी से इस case के सब files वेगरा निकालता है जेशिन जब investigation की सब files लेकर जा रहा था तो पुलिस station में योई से टकराता है योई एक reporter होने का ढोंग कर रहा था इसके बाद योई जेशिन के desk पर जाकर कुछ dolls रख कर आता है जिस तरह से पुलिस को bodies tie की हुई मिलती है ये dolls भी वेसी की है इसका मतलब है योई हमारा real killer है जेशिन यंग्जू के घर पर आया हुआ था पर यंग्जू कही बाहर था वो उसका PC on करता है उसने उसकी book देखी ते इसमें जो भी murder city में हो रहे है इसका description लिखा हुआ है अब जेशिन को यंग्जू पर strong शक जाता है जब यंग्जू घर पर आया तो जल्दी से जेशिन वहाँ से चला गया जेशिन पुली स्टेशन में आने के पात योई ने उसके लिए जो डॉल्स रखी थी इनने नोटिस करता है वो बहुत ही जादा घुसा हो गया था सबसे बोचता है यहाँ कोन आया था यहाँ तुम्हारा इंटर्वी लेने के लिए एक जनरलिस्ट आया हुआ था जेशिन जब योई से टकराया था तब उसने उसका फेस देखा है तो उसे मालूम है वो कैसे दिखता है जेशिन कहता है कि उसका आयकार्ट दिखाओ इस आयकार्ट पर एक दूसरे रिपोर्टर का नाम है जो वैकेशन पर गया हुआ है इस कार्ट पर फिंगरप्रिंट चेक करने के लिए बोलता है और योई ने ओल्रेड़ी फिंगरप्रिंट मिटा दिये थे लैंड लेड़ी की केस में एक विटनेस थी वो कहती है कि जब उसका मर्डर हुआ उसके एक दिन पहले वो किसी के साथ जगड़ा कर रहे थी यह जगड़ा रेंड को लेकर था जेशन का यंगजू पर शग और भी स्टॉंग हो गया पुलिस ने योई का स्केश बनाय हुआ था जगा पर लगा था तो यही उसके सामने खड़ा होता है वो एक आदमे से बोश्टा है क्या यह मेरे जैसे दिखता है वो आदमे इस पर हसकर चला जाता है जोई को मज़ा आता है यह उसने इस आदमे को फूल बनाया इसके बाद हमें उसके बचपन का सीन दिखता है जोई बहुत ही छोटा था तो उसकी मदर उसे क्लॉजिट में बन कर देती थी नीचे जाकर एक आदमी के साथ इंटिमेट होती थी यह सब आवाजे सुनना जोई को पसंद नहीं था जेशिन जो आप करण मर्डर होते है उसे टाइब की एक पुराने मर्डर को भी इन्वेस्टिएट कर रहा था जिस लेडी का मर्डर हुआ था बहुत सारे बिजनेस चला दी थी इसमें उसकी बिल्डिंग्स थी उसका फरनीचर का बिजनेस था जो लोग उसे मनी पे नहीं कर पाते थे उन्हें वो बरबात कर दे थी थी पुलिस को लगा था कि उनमें से किसी ने उसे मार डाला इसी वज़े से केस बन हो चुका था फरनीचर की बिजनेस की बात हुए तो जेशिन को अपनी बच्पन के एक बात याद आई वो बच्पन में यंग्जू के साथ हाई स्कुल में था एक दिन उसके घर पर डिनर कर रहा था तब यंग्जू के फादर वहाए उन्होंने जेशिन को घर से बाहर निकाल दिया था उनका फरनीचर का बिजनेस था और उनने मनी प्रॉल्लम थी एक दिन स्कुल में फाइट होने की वज़े से जेशिन बहुत ही जादा हर्ट हो चुका था वो यंग्जू के घर पर आया था यंग्जू के फादर ने देखा तो जेशिन को मारने लग गया जेशिन ने भी फाइट बैक किया तो घर में आग लग गई इसे आग में यंग्जू के फादर और मदर ये दोनों मर गई थे इस आग लगने का ब्लेम फरनीचर बिजनेस को जो ओन करती थी इसी पर लगा दिया गया था जेशिन को पदा चला है कि उसी ओनर का मर्डर हुआ था उसे यंग्जू पर शक है तो उसके घर में वाया बातरूम में जाकर उसने इन्वेस्टिकेशन की तो उसे वहाँ बलड के स्टेंस मिले है उसे शौक लगा कि यंग्जू सच में एक किलर है इसके बाद हमें यंग्जू का फ्लैश बैक दिखाय जाता है जैसे कि मैं पता है कि जेशिन ने जो आग लगाई थी उसमें उसके मदर और फादर मर गए पर ये सब बलेन फरनीचर के बिजनेस को ओन करने वाली लेडी पर आया था यंग्जू ने बदला लेने के लिए उस लेडी को मार डाला यही यूई की मदर थी अब इस situation को मैं आपको फिर से explain करता हूँ यंग्जू के फादर बहुत ही abusive थे जेशिन और यंग्जू के फादर का जगड़ा हो गया accidentally जेशिन से आग लग गए इस आग में यंग्जू के मदर और फादर मर गए इस पूरे incident का blame फरनीचर बिजनेस ओन करने वाली लेड़ी पर आया यह जो लेड़ी थी यही योई की मदर थी यंग्जू को बदला लेना था तो इस लेड़ी को उसने मार डाला रात में जेशिन यंग्जू के पास भोशता है कहता है तुम्हें मुझे कुछ बताना चाहिए ड्रिंग करते करते उसे एक जगा पर वो लेकर आया जेशिन यंग्जू को बहुत मारता है पुशता है तुमने किया क्यो यंग्जू को मारते मारते ही जेशिन को एक कॉल आया सिटी में दो पुलिस ओफिसर्स का मर्डर हो चुका है यह murder योई ने किया था जेशिन ने figure out कर लिया कि यंग्जू real killer नहीं है पर अपनी land lady को उसने मारा हुआ था यंग्जू जेशिन से कहता है मुझे arrest कर लो जेशिन कहता है कि सजा अब real serial killer को ही होगी यंग्जू उसका friend है तो उसने उसे छोड़ दिया नेकसिन में हम देखते है कि योई ने यंग्जू को call किया था वो उसे council की meeting में बुलाता है यंग्जू को पता है कि message उसे serial killer ने किया था ये serial killer का message उसने जेशिन को भी दिखाया हुआ है council की meeting में discussion चल रहा था कि serial killer से बचने के लिए सब लोग पूरी city में पेट्रोल करेंगे ये meeting खत्म होने के बाद यंग्जू योई का पीछा करता है उसे शक है कि वो ही एक serial killer है योई के shop के उपर कुछ digits लगाय हुए है या वही digits है जो serial killer के message में थे जेशिन सब victims का background चेक करता है victim जिस school में थी यही पर योई भी था जेशिन ने फिर योई की website देखी और उसे पता चल गया कि वो ही serial killer है नेक सिन जब हम देखते है तो योई एक teenager था उसे एक लड़की बहुत ही पसंद आती थी जिसका नाम था Soyun Soyun का भी murder हो चुका है जोई ने Soyun को एक phone दिया था पर वो उसका phone कभी भी उठाती नहीं थी जोई उसके घर पर पहुँचा तो उसे दरवाजे पर ही रखती है जोई कहता है कि मुझे at least घर में बुला भार थंड है मैं कौवे पी सकता हूँ Soyun के साथ उसका boyfriend था जिसका नाम था मैं सौंग मैं सौंग और Soyun ने योई का मज़ाग उड़ाया और वो अंदर चले गए इस बात को बहुत सारे साल गुजर चुके है अब योई ने Soyun को मार डाला है और वो मैं सौंग के पास बोचता है उससे बोचता है क्या तुम हमारे classmates के contact में हो मैं योई कहता है कि Soyun मेरी girlfriend थी हम intimate होते थे तो आजीव आजीव आवाज निकालती थी योई इस पर उसे कहता है कि अब वो मेरी है मैं को बहुत embarrassed लगा वो कहता है कि मैं सिर्व मजा कर रहा था योई ने एक चाकू लेकर में को मार डाला उसके कान में कहता है तुम बहुत ही अजीव अजीव आवाज निकालते हो योई को Soyun ने धोका दिया था इसी वज़े से उसने उसे मारा था जो दुसरे murder उसने किये थे वो उन्हीं लड़कियों की थे जो Soyun की तरह दिखती थी अब जब जो Jason को पता है कि योई murderer है तो उसके घर पर वो पहुच जाता है सब investigation कर रहा था तब योई ने उसे बेहोश कर दिया उसने फिर यंग्जू को call लगाया कहा तुमारा friend मेरे पास है आकर उसे लेकर जाओ यंग्जू घबरा कर जल्दी से वहाँ पहुचता है योई के घर में उसने blood notice किया घर से बाहर आने के बाद योई कार में था यो कार वो start करता है पर यंग्जू उसका पीछा करता रहता है वो उसका पीछा करते करते playground तक आया playground में Jason को लटकाया हुआ है वो फिर यंग्जू के पास आया उसे वो teacher बुलाता है कहता है कभी-कभी मैं तुमारे लिए thankful होता हो कभी-कभी लगता है तुमसे बदला लिया जाए योई ने अपनी गन यंग्जू को दे दी वो चिलाया है मुझे मार डालो वो उसे मार नहीं सकता था पर योई ने खुट trigger दबा दिया अब योई यंग्जू को thankful क्यों था उसने उसे teacher क्यों बुलाया इसका reason हमें पता चलेगा योई के मदर के गुजर जाने के बाद उसे school में लड़के bully करते थे उन लड़कों से यंग्जू ने उसे बचाया था यंग्जू और योई ये दोनों फिर एकी स्कुल में थे यंग्जू हमेशा उसका खया रगता था इसलिए योई उसे teacher बुलाता है योई को पता था कि यंग्जू ने उसकी मदर को मारा है क्योंकि ये जब मर्डर हो रहा था तो योई क्लॉजेट में ही था उसने उसे देखा था और इतने सारे साल उससे बदला लेना चाहता था लास्ट में उसने यंग्जू के हाथ में गन रखकर ही अपने आपको मारा है यानि कि सब मर्डर का इलजाम अब यंग्जू पर आएगा फाइनली उसने अपना बदला ले ही लिया इसी तरी कैसी यह मूवी इंड हो जाती है आज कर वीडियो हम यही कतम करते है आपको यह वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारे मूवी लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करतीजे बेल लोट्वेशन आइकोन दवर मत भूलेगा फिर से में लेंगे और एक नेमोई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये